हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करेंगे जो जिम्बाब्वे और अफगानिस्तान के बीच में टी ट्वेंटी का मुकाबला खेला जाएगा, फर्स्ट टी ट्वेंटी का। इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। हर एक प्लेयर की इन्फॉर्मेशन और गाइडेंस आपके साथ शेयर की जाएगी इस वीडियो में, जिससे आप खुद से अपनी बेहतरीन टीम बना सकेंगे और वो भी कॉन्फिडेंस के साथ। और एक चीज़, आफ्टर टॉस की सारी अपडेट और इस वीडियो के बाद जो भी न्यूज़ आएगा वो सब हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर बताएंगे। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल फ्री है। इस वीडियो के बाद भी कोई न्यूज़ आएगा तो सब आपको वहीं पता चलेगा, क्योंकि बार-बार वीडियो बना के डालना पॉसिबल नहीं होता। तो प्लीज़ टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है और कॉमेंट सेक्शन में भी। पिच की बात करें, हरारे का ये ग्राउंड है। देखो ओवरऑल ये एक बैलेंस्ड विकेट कहलाता है। आप देखेंगे यहाँ पे 28 मुकाबले जो खेले गए हैं उसमें से 18 मुकाबले फर्स्ट बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है और 10 मुकाबले सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम। एवरेज स्कोर 158 का रहा है। और अगर आप ये भी देखेंगे यहाँ पे जैसे लास्ट तीन मैच जो खेले गए तो इसमें तीन में से दो मैचेज में स्कोरिंग हुई, एक मैच में स्कोरिंग हुई है यहाँ पे 190 के पार। यानी कि ऐसा नहीं है कि स्कोरिंग नहीं होती, बैलेंस्ड विकेट है। अगर बल्लेबाज अच्छा खेलना चाहे तो स्कोरिंग होती है, बट मैक्सिमम टाइम यहाँ पे जो स्कोरिंग होती है 150 टू 170 के बीच में आपको देखने मिलेगी एक बैलेंस विकेट में जो होता है। उसके अलावा जो स्पिन और पेस की बात करें, यहाँ पे दो मैचेस चेजिंग टीम जीत, जीती है और एक मैच हारी है चेजिंग टीम। यहाँ पे अगर आप स्पिन पेस का रेशियो देखेंगे तो स्पिनर्स को आठ, पेसर्स को छब्बीस, जो कि नॉर्मली होता है। पेसर्स को थोड़ा सा ज़्यादा एडवांटेज रहता है, वही चीज़ है, ठीक है। अ, बादल रहेंगे लेकिन बारिश के चांसेस बहुत कम है। इसके अलावा अभी हम प्लेयर वाइज एनालिसिस कर लेते हैं, देन हम हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लेंगे। जिम्बाब्वे की प्लेइंग इलेवन ये है। यहाँ पे वनडे में माधवेरे को ये लोग ओपन करवाते हैं तो मोस्ट प्रोबेबली माधवेरे ओपन करने चाहिए। उसके अलावा यही इनका बैटिंग ऑर्डर रहना चाहिए। अगर कुछ भी चेंज होगा तो मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे एरविन को, चकाबुआ को ये लोग लास्ट जो सीरीज़ इनका हुआ था उसमें ये लोग वन डाउन खिला रहे थे, तो अभी कंफर्म नहीं है। देखो थोड़ा भी चेंज हो सकता है, तो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे देखो, अ, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इसमें से वो है माधवेरे, उसके बाद, अ, एरविन रज़ा एंड उसके बाद जोंगवे, मुजरबानी और चटारा। इनके जो ओपन बॉलर रहेंगे चटारा और मुजरबानी, डेथ में मुजरबानी कंफर्म, जोंगवे और चटारा में से कोई भी हो सकता है। इवन ये दोनों एक एक ओवर लेके आ सकते हैं। इनके पास राइट हैंडर्स है तीन, एक लेफ्ट हैंडर है। अब नीचे से देखेंगे मिल्टन सुम्बा भी है। अब इनके लिए लेफ्ट हैंडर है, सॉरी ये दो। अब इनके लिए जो अच्छे खासे ओवर डालेगा, देखो चटारा, मुजरबानी, जोंगवे का तो मैं ठीक ठाक कह सकता हूँ। उसके बाद ऐसा हो सकता है ये ट्रिपानो की जगह एक एक्स्ट्रा बैट्समैन खिला ले, तब इनके पास जो ओवर्स बचेंगे वो रेयान बर्ल, एम संभा और सिकंदर रजा और माधवेरे, ये चार के बीच में शेयर होगा जो आठ ओवर बचे हैं। अगर ट्रिपानो की जगह ये लोग एक बॉलर, एक बैट्समैन खिलाते हैं तो, जो कि चांसेस भी हैं। और एक चीज़ और कि ये लोग अगर ट्रिपानो को खिलाते हैं तो फिर ट्रिपानो, रेयान बर्ल, मिल्टन सुम्बा, सिकंदर रजा और माधवेरे, ये लोग में फिर जो है आठ ओवर बचते हैं वो शेयर होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना। इनके जो इंपॉर्टेंट, जो प्लेयर वाइज स्टैट्स है आप देख सकते हैं, ये ऑलमोस्ट तीनों का थोड़ा सा एवरेज प्लेयर रिकॉर्ड है। एरविन का यहाँ से रिकॉर्ड अच्छा है, काया अच्छे प्लेयर तो हैं बट रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं टी ट्वेंटी में।
आगे हम बात करेंगे सबके बारे में, आप सबका रिकॉर्ड देखते हुए चल सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा सिकंदर रजा का रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक ठाक एक्सपीरियंस है थोड़े बहुत। रेयान बॉल का भी ठीक ठाक है, इवन वास वासले मेदवेरे का भी ठीक ठाक है। उसके बाद मुजरबानी, चटारा और जोंगवे इनके तीन मेन गेंदबाज हैं। यहाँ पे जोंगवे मुझे थोड़े ज़्यादा विकेट टेकिंग लगे, इनका रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है। उसके बाद चटारा चालीस विकेट है पैंतीस मैच में और इक्कीस मैच में पच्चीस विकेट। मुजरबानी इनका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। उसके बाद ट्रिपानो थोड़े रन्स बना सकते हैं, ये चीज़ थोड़ा सा आप ध्यान दे सकते हो, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा हम टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे। अफगानिस्तान की टीम का बात करें तो इनकी टीम में यहाँ पे जजाई, उस्मान घनी ये लोग जो है स्क्वाड में हैं। तो यहाँ पर जो ये लोग बांग्लादेश के अगेंस्ट लास्ट मैच खेले थे उसमें ये लोग घनी को वन डाउन भेज रहे थे और यहाँ पे दरवेश रसूली खेल रहे थे। तो दरवेश रसूली ने कुछ खास नहीं किया था, तो ये लोग ईशान जुला ईशान उल्ला जन्नत को मौका दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नूर अहमद या मलिक, अगर ये लोग एक एक्स्ट्रा स्पिनर के साथ जाना चाहेंगे तो यहाँ पे नूर अहमद, अदरवाइज ये लोग मलिक को खिला सकते हैं। लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि नबी और रशीद खान दो स्पिनर हैं तो शायद से ये लोग नूर अहमद को ना खिलाए या फिर इनकी टीम की इच्छा है, अब जैसे भी टीम मैनेजमेंट चाहे वो देखते हैं अभी क्या होता है। और इसके अलावा इनकी टीम के right hand left hand combination आप देख सकते हैं, आ, बना हुआ है अच्छा खासा है, right hand left hand right hand, उसके बाद यहाँ लेफ्ट हैंड। तो अब इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं गुरबाज, जजाई, घनी, उसके बाद नजीबुल्लाह जदरान, मोहम्मद नबी, रशीद खान, फजल हक फारूकी, इवन यहाँ पे फरीद मलिक खेलेंगे तो वो भी। इनके जो ओपन बॉलर हैं फारूकी के साथ कोई भी हो सकता है। डेथ में फारूकी हैं, ओमर जाई, क्योंकि बांग्लादेश के अगेंस्ट ये ओमर जाई को डेथ में यूज़ कर रहे थे, और अगर फरीद मलिक खेलेंगे तो फिर फरीद मलिक भी आएंगे, ठीक है। तो फरीद मलिक ही आएंगे फिर फिर शायद ओमर जाई ना आए, लेकिन बांग्लादेश के अगेंस्ट इन्होंने ओमर जाई को यूज़ किया था। अब इनके जो इंपॉर्टेंट है प्लेयर वाइज वो देख लो। रहमानुल्लाह गुरबाज सत्ताईस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा स्ट्रगल किया हुआ है। उसके बाद हज़रतुल्लाह जज़ाई हैं, छत्तीस का एवरेज है, यहाँ पे आप इनका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। नजीबुल्लाह जदरान तैंतीस का एवरेज है। उसके बाद उस्मान घनी सत्ताईस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म तीन मैच में अच्छा स्कोरिंग किया हुआ है। दरविश रसूली ग्यारह का एवरेज है, दो मैच में कुछ खास नहीं किया था इन्होंने जो खेला था टी ट्वेंटी इंटरनेशनल। उसके बाद ईशानुल्लाह जना चौबीस का एवरेज है, लिस्टे में ठीक ठाक फॉर्म में थे तो शायद इनको मौका मिल जाए। मोहम्मद नबी लास्ट के कुछ टी ट्वेंटी मुकाबले आप यहाँ पे देख सकते हैं इनके। उसके बाद करीम जन्नत है, उमर जाई हैं, यहाँ पे बॉलिंग कर सकते हैं, दो मैच में पाँच विकेट है। उसके बाद बांग्लादेश के अगेंस्ट इन्होंने पाँच विकेट लिया था। उसके बाद रशीद खान, फजल हक फारूकी, फरीद मलिक, रशीद खान इनके मेन स्पिनर हैं, फजल हक फारूकी और फरीद मलिक दो इनके तेज़ गेंदबाज हो सकते हैं, पर दोनों ही लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम है। तो मुझे लगता है जैसे मैंने आपको बोला था कि ये लोग किसी और को भी खिला सकते हैं, लाइक नूर अहमद को। बाकी फजल हक फारूकी तीन मैच में छः और फरीद मलिक सोलह मैच में इक्कीस विकेट है। अगर नूर अहमद में से या इनमें से कोई खेलता है तो आप इनका रिकॉर्ड यहाँ पे देख सकते हैं। निजात मसूद खेलेंगे तो इनका रिकॉर्ड काफ़ी लिस्ट में इनका मतलब बहुत अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस दिया था। अब हम थोड़ा सा हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड पे नज़र डाल लेते हैं।
हेड टू हेड की बात करें तो यहाँ पर बारह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से जिम्बाब्वे ने सिर्फ एक जीता और अफगानिस्तान ने ग्यारह जीता है, ठीक है। अब हेड टू हेड में प्लेयर्स का रिकॉर्ड देख लें कि जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती है तो दोनों टीम के कौन से प्लेयर कितना अच्छा परफॉर्म किए हैं पास्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे सिकंदर राजा छब्बीस का एवरेज है, रियान बल ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, मुतम्बा में सोलह का, चकावा इक्यासी का एवरेज है, दो मैच में इक्यासी रन बनाए हैं इस टीम के अगेंस्ट, ट्रिपानो सत्रह का, जोंगवे आठ का। बॉलिंग से अगर हम बात करें तो यहाँ पे मुजरबानी पाँच में दस विकेट लिए हैं, चटारा चार में छः, रियान बल सात में तीन, ट्रिपानो पाँच में तीन, जोंगवे दो में दो, रजा दस में दो। इस तरीके से ये जिम्बाब्वे के बॉलर्स का रिकॉर्ड है। अब हम अफगानिस्तान के प्लेयर्स का रिकॉर्ड देखें हेड टू हेड में, तो ये आपके सामने है। यहाँ पे देखो नबी ने बत्तीस की एवरेज से रन बनाए, जदरान ने सैंतीस की एवरेज से, गुरबाज चवालीस की एवरेज से, उस्मान गानी छत्तीस की एवरेज से, करीम जन्नत तैंतीस की एवरेज से, जजाई बाईस की एवरेज से और रशीद खान तेरह की एवरेज से। उसके बाद यहाँ पे हम बात करें हेड टू हेड में इनके बॉलर्स की, तो रशीद खान ने सबसे ज़्यादा विकेट दिए बारह मैच में उन्नीस, देन नबी बारह मैच में नौ, करीम जन्नत चार में छः, अशरफ तीन में दो, फारूकी एक में एक, ठीक है। इसके अलावा ये तो हो गया हेड टू हेड की बात। अब हम बात करें वेन्यू पे, यानी इस वेन्यू पे जब ये लोग प्लेयर्स खेलते हैं तो कैसा परफॉर्मेंस करते हैं, वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जिम्बाब्वे की तरफ से मैक्सिमम रिकॉर्ड मिलेगा क्योंकि जिम्बाब्वे का ही ग्राउंड है ये। माधवेरे चालीस की एवरेज है, चकावा बीस का एवरेज है, अब बाकी सबका एवरेज ऑलमोस्ट एवरेज है, आप देखना चाहें देख सकते हैं। बॉलिंग से रिकॉर्ड सॉरी अफगानिस्तान का रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि ये लोग खेले नहीं है यहाँ पे। उसके बाद जिम्बाब्वे के बॉलर्स का ही रिकॉर्ड मिलेगा, आठ में सत्रह जोंगवे, मुजरबानी दस में ग्यारह, ट्रिपानो चार में पाँच, चटारा चार में चार, इस तरीके से आप देख सकते हैं। और ये हो गया वेन्यू रिकॉर्ड, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा प्लेयर बैटल, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। चकावा को टेस्ट में दो बार आउट किया हुआ है रशीद खान ने छब्बीस गेंद में, फारूकी ने इनको दो चार गेंद में दो बार आउट किया हुआ है, एरविन को करीम जन्नत ने छः गेंद में एक बार आउट किया है, माधवेरे को रशीद खान ने दो गेंद में एक बार आउट किया है, रज़ा को भी रशीद खान ने छियालीस गेंद में दो बार आउट कर चुके हैं, इकतालीस रन दिया है, लेकिन गेंदें थोड़ी ज़्यादा हो जाती हैं। उसके बाद बाकी सबने एक एक बार आउट किया, नबी, अशरफ और फारूकी ने। रियान बर्ल को रशीद खान ने इकतालीस गेंद में चार बार आउट किया है और अट्ठावन रन भी बनवाया है, लेकिन करीम जन्नत ने एक बार आउट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो गुरबाज को रियान बर्ल ने एक बार आउट किया है, जजाई को मुजरबानी ने बारह गेंद में एक बार आउट किया, चटारा ने इनको एक बार आउट किया है, नजीबुल्लाह जदरान को जोंगवे ने एक बार आउट किया है, मुजरबानी ने इनको तेईस गेंद में तीन बार आउट किया हुआ है। उसके बाद नबी की बात करें तो नबी को ट्रिपानो ने एक बार आउट किया है, चटारा ने इनको दो बार आउट कर रखा है। उसके बाद करीम जन्नत, रियान बर्ल को रियान बर्ल ने इनको सात गेंद में एक बार आउट किया हुआ है, उस्मान गनी को सिकंदर रजा ने बारह गेंद में दो बार आउट किया है और पंद्रह रन दिए हैं। उसके बाद ट्रिपानो की बात करें तो इन्होंने चौदह गेंद में एक बार आउट किया है उस्मान गनी को। दोस्तों ये थोड़ा सा प्लेयर बैटल है, अगर आप किसी की कमजोरी देखना चाहते हो तो यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी चेंज होता है मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। अब यहाँ पे अगर आप देखना चाहेंगे स्मॉल लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शंस कौन है, तो वो है रशीद खान, हजरतुल्लाह जजाई, आर गुरबाज और सिकंदर रजा। ये चार ऑप्शन है आपके पास स्मॉल लीग में, आप जिसे कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं।
इवन काफ़ी लोग मोहम्मद नबी को भी बनाएंगे, तो अगर आप उनको बनाना चाह रहे हो तो स्मॉल लीग में तो कर सकते हो वो भी। मैंने क्यों नहीं लिखा है आगे उसका रीज़न मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद जी एल चॉइसेस की बात करें, उमर जाई अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो रियान बर्ल इनका रिकॉर्ड अच्छा है, हिटिंग कर सकते हैं। करीम जन्नत थोड़े से अंडर रेट किए जाएंगे, कभी कभी इनकी टीम इनको डेथ में भी यूज़ करती थी। उसके बाद इनोसेंट काया रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट बात मानिए ये प्लेयर में टैलेंट है। उसके बाद जोंगवे इनका रिकॉर्ड इस ग्राउंड पे भी बेहतर है और जो दोनों इनके बॉलर हैं मुजरबानी और चटारा, उनसे अच्छा रिकॉर्ड है टी ट्वेंटी में इनका, बट इनको लोग ट्राई नहीं करेंगे। और चटारा फर्स्ट बॉलिंग में अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो उसके ये एज अ प्लेयर्स यूज़ करने हैं। अब, अब आपको कैप्टन वाइस कैप्टन किसे यूज़ करना है ग्रैंड लीग में, आ, नबी, उमर जाई फर्स्ट बॉलिंग में, उस्मान गनी और अरविंद, ठीक है, इन लोगों को ट्राई करना है। बाकी जो स्मॉल लीग वाले ऑप्शंस बताएं इनको भी आप ग्रैंड लीग में as a captain as a vice captain try कर सकते हैं। अब टीम की तरफ चलते हैं दोस्त, हम कोशिश करना जो आपको पीछे डेटा दिखाया गया उसकी वजह उसके मदद से आप अपनी टीम बनाने की कोशिश करें। अगर आप खुद की टीम बनाएंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म तक बेनिफिट्स देगा। यहाँ पे दो ऑप्शन है, गुरबाज और चकावा। हालांकि चकावा का हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन हेड टू हेड में दो मैच में इक्यासी का एवरेज है, तो दो मैच में हम जज भी नहीं कर सकते। और रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। एक टाइम था बांग्लादेश के अगेंस्ट ये अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे लगातार, बट उसके बाद अभी ये शांत बैठे हैं। तो कुल मिला के गुरबाज ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे। हालांकि गुरबाज भी थोड़े हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, लेकिन आ, इनकी टीम थोड़ा स्ट्रॉन्ग फेवर रखेगी, विकेट कीपिंग भी यही करेंगे अपनी टीम से। तो कुल मिला के अगर बीस रन भी बनाए गए और विकेट कीपिंग से एक आध कैच स्टंपिंग भी पकड़ ली, क्योंकि इनकी टीम स्पिनर रशीद खान ज़्यादा विकेट लेते हैं तो कैचिंग स्टंपिंग का ज़्यादा चांसेस रहेगा, तो स्पिनर है क्योंकि वो, इसलिए तो उस हिसाब से गुरबाज एक मस्ट पिक रहेंगे मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम बात करें जजाई, थोड़े से हिट और मिस टाइप के player, but most of the time ये रन्स बना के जाते हैं, अच्छे हिटर हैं। और वही वही चीज़ की यहाँ पे स्ट्रॉन्ग फेवर रहेगा अफगानिस्तान की टीम का, तो उनके टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज ज़्यादा अच्छे करने के चांसेस रखते हैं, इसलिए उनको लिया। उसके बाद क्रेग एरविन ये जिम्बाब्वे के वन ऑफ द सक्सेसफुल बल्लेबाज हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि ये टी ट्वेंटी में थोड़ा सा आ, समय लेके खेलते हैं और उस समय के चक्कर में कभी-कभी इन पे प्रेशर पड़ता है तो ये आउट भी हो जाते हैं। अदरवाइज़ अगर देखेंगे एंकर वाली पारी अगर रहेगी चौके मारते हुए और सिंगल डबल लेते हुए, तो ये अच्छा खासा पारी खेल सकते हैं और मेरे हिसाब से इसलिए मेरे अकॉर्डिंग जिम्बाब्वे की तरफ से सबसे बेस्ट पिक है। उसके बाद Darwish Rasooli most probably two down आएंगे, थोड़ा सा नीचे दो मैच खेला था बांग्लादेश के अगेंस्ट, कुछ खास नहीं किया था, बट टैलेंटेड तो हैं, लेकिन टी ट्वेंटी में अभी प्रूफ नहीं किया अपने आप को। नजीबुल्लाह जदरान एज अ हिटर है, एज अ फिनिशर इनको खिलाया जाएगा। अगर इनकी टीम के दो विकेट नहीं गिरते हैं बारहवें चौदह ओवर तक, तो हो सकता है दरविश रसूली के ओवर ये प्रमोट हो जाए, तब उनको आप ट्राई कर सकते हो फर्स्ट इनिंग में। अदरवाइज इनका बल्लेबाजी क्रम शायद पाँचवा नंबर होगा। उसके बाद इनोसेंट काया, ये एक टेक्निकल बल्लेबाज है, टैलेंटेड बल्लेबाज है, इन्होंने लिस्ट में और वनडे में अपने आप को बहुत प्रूफ किया हुआ है यहाँ पर, इसलिए क्योंकि देखो वनडे का गेम है और ये टी ट्वेंटी का गेम है, यहाँ पे इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, टैलेंट है भले बट रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, तो ये प्रूफ करना बाकी है, इसलिए ग्रैंड लीग में ट्राई करना।
टैलेंटेड तो है। उस्मान गनी ये थोड़े से मुझे कंसिस्टेंट स्कोरर लगते हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम इन्होंने बांग्लादेश के अगेंस्ट भी इन्होंने अच्छा स्कोरिंग किया था। बांग्लादेश का सीरीज़ अगर आपको याद होगा जो अफगानिस्तान के साथ हुआ था, इनको कोई नहीं ले रहा था, लेकिन जब इन्होंने लगातार तीनों मैच में दो मैच में फोर्टी प्लस स्कोरिंग किया था, तब फिर इनको तीसरे ओडीआई में लोग इनको वाइस कप्तान भी बनाने लग गए थे। तो वही चीज़ें, ये अच्छे बल्लेबाज हैं, इनको मैं कहूँगा लेके चलो, वन डाउन खेलेंगे। बस इनको थोड़ा सा एक मुजरबानी से थोड़ा बचना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने अच्छा खासा इनको आउट किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर जो मैंने आपको बताया, अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है अफ़गानिस्तान की टीम, तो आप नजीबुल्लाह ज़दरान को कंसीडर कर सकते हो क्योंकि तब इनकी टीम आ, इनको हिटिंग के लिए प्रमोट कर सकती है, ठीक है, अफ़गानिस्तान की टीम। और अगर जिम्बाब्वे की टीम पहले बल्लेबाजी करे तो हो सकता है चेजिंग में इनको उतना मौका ना मिले, नजीबुल्लाह ज़दरान को दस बारह रन बनाने का मौका मिले या वो भी ना मिले, और मिले तो हमारी किस्मत ख़राब, ठीक है। तो इसलिए मैंने इनको नहीं लिया हुआ है अभी। नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। मिल्टन शुम्बा खेल रहे थे एक सीरीज़ में अभी, इससे पहले जिम्बाब्वे का जो सीरीज़ हुआ था उसमें ये थोड़ी बहुत बॉलिंग भी कर रहे थे और ओवर भी डाल रहे थे और विकेट्स निकाले थे, लेकिन ये उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है। वहाँ पे परफॉर्मेंस निकल गया था क्योंकि दस से दो मैच में तो परफॉर्म करना ही करना है, ठीक है, वो चीज़ है। सिकंदर रज़ा ये जिम्बाब्वे के बेस्ट ऑलराउंडर में से एक आते हैं, बट देखो जितना इनका वनडे में रुतबा है ना उतना टी ट्वेंटी में नहीं है, उतने विकेट टेकिंग डिलीवरीज नहीं है, ओवर पूरे नहीं डालते हैं, कभी-कभी ही ओवर पूरे डालेंगे। उसके अलावा बल्लेबाजी से कभी-कभी हिटिंग के चक्कर में विकेट दे देते हैं। तो टी ट्वेंटी में थोड़ा सा इनके ओवर, अगर हम इनके ऊपर रिस्क भी ले रहे हैं तो वो ठीक है, लेकिन एज अ प्लेयर आप इनको ज़रूर लेके जाएँ एज अपनी टीम में। मोहम्मद नबी वही चीज़ है, वनडे में इनका रुतबा अच्छा है, आप जाके देखिएगा इनका परफॉर्मेंस जो इनका आ, उसमें हुआ था अफ़गानिस्तान प्लस बांग्लादेश वाला सीरीज़ में। अभी इनको लोग ले रहे हैं क्योंकि वनडे में ये परफॉर्म करके आए और फॉर्म में भी है, ठीक है, लेना चाहिए एज अ प्लेयर, लेकिन एज अ कप्तान, एज अ वाइस कप्तान थोड़ा मुझे रिस्की लगता है ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। बांग्लादेश के अगेंस्ट कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आया था, एक से दो ओवर गेंदबाजी मिलती है, कभी-कभी चार ओवर पूरे कर लेते हैं ये, ठीक है, प्लस बल्लेबाजी आ जाती है। अगर इनकी टीम चेस कर रही है और इनकी टीम के पास पांच ऑलरेडी गेंदबाज हैं, छठे गेंदबाज के रूप में इनको खिलाया जा रहा है, तब इनके ओवर कट सकते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि इनकी टीम के जो गेंदबाज रहेंगे, जैसे कि नीचे से खेलेंगे तो ये चार, ठीक है, उसके बाद करीम जन्नत और मोहम्मद नबी, ये लोग में ओवर शेयर होगा, तो फिर ऐसा हो सकता है, या फिर अगर ये पूरे चार कर रहे हैं तो फिर इनमें से किसी एक का ओवर कटेगा। तो वो चीज़ मुझे थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है क्योंकि उमर जाई ने टी ट्वेंटी में अच्छी बॉलिंग करी है, बांग्लादेश के अगेंस्ट उन्होंने दस में भी गेंदबाजी की थी, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इनको अच्छे खासे ओवर मिले। मोहम्मद नबी के ओवर कटने के चांसेस तो रहेंगे, लेकिन अगर फॉर्म अच्छा है, बॉलिंग अच्छी डाल रहे हैं तो ओवर शायद ना भी कटे, ठीक है। तो उस सिचुएशन में, और वैसे भी सामने राइट हैंडर्स अधिक हैं, स्पिन स्पिन को उतना ज़्यादा हेल्प नहीं है, तो as a captain, as a vice captain banana risky तो रहेगा इनको, ठीक है। वनडे का फॉर्म देख के थोड़ा गड़बड़ रहेगा।
माधवेरे कुछ ओवर बॉलिंग कर सकते हैं और यहाँ पे ओपन करते हैं, टेक्निकल बल्लेबाज हैं, बट दिक्कत यह है कि इनका फॉर्म थोड़ा गड़बड़ चल रहा है, वनडे में कुछ खास नहीं किया है, बट चूंकि ऑलराउंड परफॉर्म करेंगे तो मैंने इनको लिया हुआ है क्योंकि दोनों तरफ से पॉइंट देने की क्षमता रखेंगे। रेयान बर्ल आपके लिए एक रिस्की पिक हो सकते हैं माधवेरे के जगह पे। अगर कोई ट्रम्प पिक ट्राई करना चाहे तो रियान बर्ल को ट्राई कर सकता है। ये एज अ हीटर खेलते हैं, कभी-कभी बॉलिंग कर लेते हैं। बॉलिंग का देखो मैं ज़्यादा कंफर्म नहीं कह सकता हूँ, लेकिन एज अ हीटर और एज अ मतलब ट्रम्प बॉलर इनको कभी भी टीम यूज़ कर लेती है। करीम जन्नत का परफॉर्मेंस तो ठीक, देखो परफॉर्मेंस ठीक नहीं रहा है, लेकिन वर्ल्ड कप के वर्ल्ड कप जैसे लेवल पे टीम ने इनको डेथ में यूज़ किया हुआ है। बट अभी मुझे लगता है कि इनकी बॉलिंग शायद उन, इनको उतना बॉलिंग ना मिले क्योंकि इनको शेयर करना पड़ेगा। अगर जो मैंने आपको प्लेइंग इलेवन बताया है तो वही ठीक है, इसलिए अभी के लिए मैंने इनको नहीं लिया हुआ है। और मैं नबी के जगह नबी के जगह पे मैं उमर ज़ाई को लेके रिस्क ले सकता हूँ। और ये मैं कब ले सकता हूँ, देखो इसका एक कंडीशन है। मोहम्मद नबी छठे और सातवें गेंदबाज के रूप में खेलने चाहिए, जो अभी मैंने आपको प्लेइंग इलेवन दिखाया। और उसमें से अगर फरीद मलिक और जो नूर अहमद का मैंने आपको ऑप्शन बताया उसमें से अगर नूर अहमद खेल रहे हैं तो, अगर नूर अहमद खेल रहे हैं इसका मतलब उमर ज़ाई अपनी टीम के लिए नूर अहमद खेलेंगे, इसका मतलब जो यहाँ पे आप देखेंगे उमर ज़ाई एक left arm fast medium, Omarzai अपनी टीम के लिए दूसरे पेसर रहेंगे और तीसरे पेसर रहेंगे करीम जन्नत, तो हाई चांसेस रहेंगे। और इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तो हाई चांसेस रहेंगे उमर ज़ाई डेथ में आएंगे। बांग्लादेश के अगेंस्ट भी ये डेथ में आए थे, तो ये कंडीशन याद रखना। और अगर फरीद मलिक खेल भी रहे हैं और इनकी टीम से तीसरे पेसर के रूप में ये खेल रहे हैं उमर ज़ाई और इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है और फिर मोहम्मद नबी और करीम जन्नत सब खेल रहे हैं, यानी कि मोहम्मद नबी सातवें गेंदबाज के रूप में, देन आप उमर ज़ाई को तब भी अगर ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि फिर ऐसा होगा कि उमर ज़ाई को पूरे चार ओवर मिलने के चांसेस रहेंगे। और रिसेंट सीरीज़ में उमर ज़ाई ने डेथ में गेंदबाजी की है बांग्लादेश के अगेंस्ट और अच्छी गेंदबाजी की है, ठीक है, तो इसीलिए मैं आपको इनको सजेस्ट कर रहा हूँ। लेकिन अभी के लिए सेफ जाओ, मोहम्मद नबी को ले लो, ठीक है। वैसे मैं मोहम्मद नबी को ड्रॉप करने में हिचकिचाऊंगा नहीं अगर वही से, सेम कंडीशन रहा जो मैंने अभी आपको बताया तो। इसके अलावा यहाँ पे फजल हक फारूकी, मुजरबानी, रशीद खान, फरीद मलिक इनको लिया हुआ है। मुजरबानी की जगह अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहें तो जोंगवे को भी ले सकते हैं, बिकॉज ये थोड़ा सा बैटिंग भी कर लेते हैं और इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। और फरीद मलिक की जगह अगर नूर अहमद खेलेंगे तो आप नूर अहमद को ले लेना, क्लियरली बात है। इसमें कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, चूँकि अफगानिस्तान की टीम थोड़ा फेवर करेगी इसलिए मैंने इनके दोनों पेसर को लिया हुआ है। मुजरबानी एक विकेट टेकिंग बॉलर है इसलिए इनको लिया हुआ है। चटारा भी ठीक ठाक बॉलर है और डिसेंट थोड़े से परफॉर्मेंस कर सकते हैं, एक्सपीरियंस ज़्यादा है, ठीक है, ध्यान रखना। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। देखो ये टीम है कुछ इस प्रकार से। यहाँ पे मैंने क्या किया हुआ है, मोहम्मद नबी को वीसी मैंने सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया हुआ है क्योंकि और कोई अच्छा ऑप्शन नहीं दिख रहा है, बट मेरा इनको वीसी करने का बिल्कुल मन नहीं है। मैं सिकंदर रज़ा को कर सकता हूँ, मैं हज़रतुल्लाह ज़ज़ाई को कर सकता हूँ, मैं गुरबाज को कर सकता हूँ और मोस्ट प्रोबेबली मैं इन्हीं में से किसी को करूँगा क्योंकि मुझे मोहम्मद नबी का परफॉर्मेंस शायद हाँ डिसेंट परफॉर्मेंस कर सकते हैं, या फिर हमारा लक ख़राब रहा तो चार ओवर गेंदबाजी भी करेंगे और बल्लेबाजी भी करेंगे और बल्लेबाजी में पचास रन स्कोर भी करेंगे अगर हमारा लक ख़राब रहा तो। बट मैं ज़्यादा इन पर गट फील नहीं आ रही है कि परफॉर्म करेंगे इनका टी ट्वेंटी में लास्ट के कुछ मैचेस में इनका रोल देखते हुए। तो अभी के लिए ये है। बाकी डेथ बॉलर्स को भी आप वाइस कप्तान में चूज़ कर सकते हो या फिर जो मैंने आपको ये तीन ऑप्शन दिए इनको भी। आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट होगी मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दे दिया है। तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए। होप करते हैं आपने इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखा होगा। सीखा होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए। Thank you.